अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं सैयद राशिद और आप देख रहे हैं Rashid updates. Supreme court of Pakistan का बड़ा फैसला, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के कायद नवाज शरीफ का वापस पाकिस्तान नामुमकिन हो गया। supreme court ने Supreme Court Review of Orders and Judgments Act कालअदम करार दे दिया। Supreme Court Review of Orders and Judgments Act case का मुत्तफ़िका फैसला सुनाते हुए असम्बली तहलील के अगले दिन supreme court ने जारी बयान में अपील का हक देने की पार्लियामेंट की तरमीम उड़ा दी। supreme court के मुताबिक Review of Orders and Judgments Act से मुतल्लिक केस में जस्टिस मुनीब अख्तर ने इजाफी नोट भी तहरीर किया। supreme court के फैसले में कहा गया कि supreme court review act पार्लियामान की कानून साज़ी के इख्तियार से तजावुज़ है। supreme court review act की कोई कानूनी हैसियत नहीं, लिहाजा इसे कालअदम करार दिया जाता है। और chief justice Umar Ata Bandial, justice Ijaz ul Ahsan और जस्टिस मुनीब अख्तर के 3 रुकनी बेंच ने Supreme Court Review of Orders and Judgment Act कालअदम करार दे दिया। जस्टिस मुनीब अख्तर ने इजाफी नोट में लिखा कि पार्लियामान का कानून साजी और supreme court के पास रूल्स बनाने के इख्तियारात बराबर हैं। सादा कानून साजी से supreme court rules को गैर मुअस्सर नहीं किया जा सकता। रूल्स में तब्दीली अदलिया की आज़ादी के मुनाफी है। रिव्यू एक्ट में आर्टिकल 184(3) के मुकदमात के फैसले के खिलाफ मुतास्सिरा फरीक को अपील का हक दिया गया था। Supreme Court Review of Judgments and Orders Act के खिलाफ दरख्वास्तों पर फैसले के लिए अदालत ने फरीकैन को इलेक्ट्रॉनिक नोटिस भिजवाए थे। याद रहे कि 19 जून को chief justice Pakistan Umar Ata Bandial, justice Munib Akhtar और जस्टिस एजाज़ हसन पर मुश्तमिल बेंच ने केस की 6 समातें करने के बाद फैसला महफूज किया था। supreme court ने Review of Judgments and Order Act के खिलाफ दरख्वास्तों पर समातें की। दरख्वास्त गुजारों ने Review of Judgments and Orders Act के खिलाफ दरख्वास्तें दायर कर रखी थी, जिस पर अटार्नी जनरल ने दरख्वास्तें खारिज करने की इस्तदुआ की थी। दरख्वास्तगुजार PTI ने इस कानून साजी के लिए आईनी तरमीम लाजमी करार देने का मुद्दा पेश किया था। एक्ट के तहत आर्टिकल 184(3) के मुकदमात के फैसले के खिलाफ मुतास्सिरा फरीक को अपील का हक दिया गया था। अपील सुनने वाले बेंच में जजेस की तादाद मरकजी के सुनने वाले जजेस से ज़्यादा होना लाजिम है। ताहम PTI समेत इनफरादी हैसियत में वकला ने इस एक्ट को चैलेंज किया था। पार्लियामेंट से मंजूरी के बाद 26 मई को सदर ममलिकत ने एक्ट पर दस्तखत किए थे, जिसके बाद supreme court review act का इतलाक 29 मई से हुआ।
Supreme Court Review of Judgments and Order Act की 7 शिकें। शिक 1 के तहत Supreme Court Review of Judgments and Orders Act 2023 कहलाएगा। शिक 2 के तहत supreme court का दायरा इख्तियार मफाद आमा के मुकदमात की नज़रसानी के लिए बढ़ाया गया। शिक 2 के तहत मफाद आमा के मुकदमात की नज़रसानी को अपील के तौर पर सुना जाएगा। शिक 3 के मुताबिक नज़रसानी की समाअत पर बेंच में जजेस की तादाद मरकजी केस से ज़्यादा होगी। शिक 4 के मुताबिक नज़रसानी में मुतासरा फरीक supreme court का कोई भी वकील कर सकेगा। 5 के तहत एक्ट का इतलाक आर्टिकल 184(3 के पिछले तमाम मुकदमात पर भी होगा। शिक 5 के मुताबिक मुतासरा फरीक एक्ट के इतलाक के 60 दिनों में अपील दायर कर सकेगा। शिक 7 के मुताबिक एक्ट का इतलाक मिलते जुलते कानून, ज़ाब्ते या अदालती नज़ीर के बावजूद हर सूरत होगा। supreme court ने तमाम फरीकैन को सुनकर 2 माह कबल फैसला महफूज किया था।